दोस्तों, वॉरेन बफेट कहते हैं कैश इज किंग, लेकिन मोदी जी कहते हैं गो कैशलेस। दोनों विपरीत बातें हैं, तो आखिर सुने किसकी? दरअसल cash causes actual pain. MIT के एक न्यूरोसाइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि जब हम कैश की लेन देन करते हैं तब हमारे ब्रेन में वन नैनो सेकेंड्स के लिए एक्चुअल पेन फील होता है। हमें एक चीज खरीदनी चाहिए या नहीं, ये डिसाइड करने के लिए एक nano second is more than enough. दोस्तों, इस फिनोमिनन को साइंस में फ्लिंच मोमेंट कहते हैं, लेकिन कैशलेस ट्रांजैक्शन के आ जाने से ये पेन खत्म हो गया है। तभी आप क्लियरली देख सकते हो कि भारत में लास्ट ईयर से पचपन परसेंट ज्यादा कैशलेस ट्रांजैक्शन हुई हैं। दोस्तों, मेरा आपसे सवाल है, आप कब ज्यादा खर्च करते हैं? जब आपके वॉलेट में कैश रखते हैं तब, या फिर जब आप यूपीआई यूज करते हैं?